नमस्कार, सीधा सवाल देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं Nakul Chaturvedi, आपका अपना खास कार्यक्रम सीधा सवाल लेकर। सीधा सवाल में आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार UTTAR PRADESH में कौन बनेगा सुल्तान। UTTAR PRADESH में समाजवादी पार्टी दो खेमों में बटी हुई नजर आ रही है। एक तरफ है पिता और एक तरफ है पुत्र। एक तरफ साइकिल का चुनाव चिन्ह है, दूसरी तरफ है दोनों की कलह। समाजवादी पार्टी की जो कलह है इस वक्त वाकई में उन सब के लिए हानिकारक साबित होती नजर आ रही है, क्योंकि इस वक्त दोनों के दोनों खेमे चुनाव आयोग के दर पर खड़े हैं और एक साइकिल पर दोनों के दोनों अपना हक जता रहे हैं। कोई akhilesh वाली पार्टी को असली समाजवादी पार्टी बता रहा है तो कोई mulayam सिंह यादव की समाजवादी पार्टी को असली पार्टी बता रहा है। ऐसे में बड़ा सवाल है कि जो प्रत्याशी थे समाजवादी पार्टी के, जो चुनाव लड़ने जा रहे थे, उन पर क्या कुछ असर पड़ने वाला है और जो कलह है इसका क्या कुछ नुकसान समाजवादी पार्टी को होने वाला है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल अभी UTTAR PRADEsh की जनता के सामने यह है कि UTTAR PRADEsh की जनता करे तो क्या करे। एक परिवार जो samajwad में उलझ कर रह गया या फिर एक samajwad जो परिवार में उलझ कर रह गया है, इस पर सबसे पहले आपको दिखाते हैं ये रिपोर्ट, उसके बाद जानेंगे सवालों के जवाब। विधानसभा चुनाव का ऐलान हो चुका है। तमाम राजनीतिक दल अपनी अपनी रणनीतियों को अमली जामा पहना रहे हैं। यूपी चुनाव के लिए बसपा ने चार सौ एक उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। समाजवादी पार्टी के दो खेमों की तरफ से उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की गई, लेकिन पारिवारिक कलह के चलते अभी तक समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों की घोषणा नहीं हो पाई। samajwad को चलाने वाला पूरा परिवार आज दो खेमों में बंटकर चुनाव आयोग के दर पर खड़ा है। चुनाव चिन्ह साइकिल को लेकर दोनों तरफ से खींचतान जारी है। कोई समाजवादी पार्टी को akhilesh की पार्टी बता रहा है तो कोई mulayam की। samajwad में सुलह की कोशिशें नाकाम सी होती नजर आ रही हैं। ऐसे में सवाल कई हैं जिनके जवाब जनता जानना चाहती है। सीधा सवाल में आज यही मुद्दा है कि आखिरकार samajwad किसका है और इसी मुद्दे पर आज हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार akhilesh और mulayam आज आमने सामने क्यों हैं। समाचार टुडे कुछ सवाल पूछ रहा है। क्या akhilesh का अमर विरोध सही है? क्या वाकई में akhilesh दागियों के खिलाफ हैं? क्यों अपने पिता के खिलाफ खड़े हैं akhilesh यादव? क्यों akhilesh समाजवादी पार्टी से अलग होकर चुनाव नहीं लड़ना चाहते? क्यों akhilesh को लगता है कि गठबंधन से akhilesh जीत जाएंगे? क्या सिर्फ विधायकों का समर्थन मिलने से सपा akhilesh की हो गई? सपा एक पारिवारिक पार्टी बनकर रह गई है।
ये तमाम सवाल हैं जो आज समाचार टुडे पूछ रहा है और इन तमाम सवालों की तह तक जाने की कोशिश भी आज समाचार टुडे करेगा। समाजवादियों के नाम से शुरू हुई mulayam सिंह यादव की पार्टी सपा आज टूट की कगार पर पहुंच चुकी है। आज समाजवाद के नाम का चोला पहने एक परिवार आपसी खींचतान में जुटा है। एक ऐसा परिवार जो सिर्फ सत्ता की खातिर लड़ रहा है। ना बेटा पिता की उम्र की शर्म कर रहा है और ना पिता बेटे की ख्वाहिश की। दोनों सिर्फ सत्ता के मोह में एक दूसरे के सामने आ खड़े हुए हैं। परिवार की जिस राजनीति ने mulayam कुनबे को देश का सबसे बड़ा सियासी परिवार बनाया, आज वही परिवार बिखरने को है। हर कोई पार्टी पर कब्जा करने में लगा हुआ है और इसके लिए वो साम दाम दंड भेद हर तरीका अपना रहा है। बाप बेटे आमने सामने हैं तो भाई भाई भी एक दूसरे के खिलाफ ताल ठोक रहे हैं और चाचा भतीजा एक दूसरे को चित्त करने में लगे हुए हैं। सभी अपने आप को असली samajwadi बता रहे हैं। समाजवाद की ऐसी परिभाषा पहले कभी किसी ने नहीं गढ़ी थी, फिर भी सब कह रहे हैं कि हम साथ साथ हैं। तो कोई कह रहा है कि हम नए जमाने के samajwadi हैं, लड़ते हैं झगड़ते हैं पर साथ रहते हैं। लेकिन ऐसे में बड़ा सवाल समाचार टुडे आज ये पूछ रहा है कि ऐसे में UTTAR PRADESH की जनता का ख्याल इस परिवार को, इस पार्टी को क्यों नहीं आ रहा है? क्यों समाजवादी पार्टी और एक परिवारवाद के बीच में UTTAR PRADESH को फंसा दिया गया है? क्या पांच साल तक UTTAR PRADESH को एक पार्टी चला रही थी या फिर एक परिवार चला रहा था? इस सवाल का जवाब भी आज देश की जनता जानना चाहती है। अब ऐसे में देखने वाली बात यह होगी, क्योंकि चुनावों का ऐलान हो चुका है और तमाम पार्टियां चुनावी मैदान में ताल ठोक रही हैं, लेकिन समाजवादी पार्टी की अभी तक की लिस्ट सामने नहीं आई है। ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि समाजवादी पार्टी के परिवार की कलह कब खत्म होती है और कब और कब UTTAR PRADESH को samajwadi कलह की सुलह मिल पाती है। स्पेशल डेस्क के लिए Nakul Chaturvedi की रिपोर्ट। तो इस रिपोर्ट के जरिए हमने आपको दिखाने की कोशिश की कि समाजवाद से शुरू हुई परिभाषा आज किस तरीके से परिवारवाद में बदल चुकी है। तमाम सवाल हैं आज जो समाचार टुडे पूछना चाहता है अपने सीधे सवाल के जरिए। सबसे पहला सवाल है कि akhilesh का अमर सिंह का विरोध सही है? akhilesh का अमर विरोध क्या सही है? क्या वाकई में akhilesh दागियों के खिलाफ हैं? आ, क्या क्यों अपने पिता के खिलाफ akhilesh आज आकर खड़े हो गए हैं? उस पिता के खिलाफ जिस पिता ने पांच साल पहले अपनी सारी सत्ता akhilesh यादव को सौंप दी थी, यानी कि अपने पुत्र को सौंप दी थी। इसके साथ साथ एक जायज सवाल यह भी उठ खड़ा होता है, क्यों akhilesh समाजवादी पार्टी से अलग होकर चुनाव नहीं लड़ना चाहते? क्योंकि पहले इस तरीके की खबरें आई थी कि समाजवादी पार्टी से अलग होकर akhilesh किसी और चुनाव चिन्ह पर जा सकते हैं, ये कलह अगर नहीं थमी तो। अब सवाल यही उठ खड़ा होता है कि क्यों साइकिल पर अपनी दावेदारी ठोकी जा रही है। एक और सवाल है कि akhilesh को आखिरकार क्यों लगता है कि वो महागठबंधन से जीत जाएंगे? अगर गठबंधन होगा पार्टी का congress के साथ और तमाम दलों के साथ तो वो जीत जाएंगे।
और एक जायज सवाल यह भी उठ खड़ा होता है, क्या सिर्फ विधायकों के समर्थन से समाजवादी पार्टी akhilesh की हो जाती है? और एक और आखिरी सवाल जो देश की जनता, प्रदेश की जनता जानना चाहती है कि समाजवादी पार्टी क्या एक परिवार की पार्टी बनकर रह गई है, उसे प्रदेश के सरकार से कोई मतलब नहीं है। स्टूडियो में हमारे साथ मेहमान जुड़ेंगे, मेहमानों से आपका परिचय कराता चलूं। congress से हमारे साथ राकेश पुंडीर साहब प्रदेश सचिव, प्रदेश सचिव हैं congress के, जुड़ेंगे अभी थोड़ी सी देर में। और समाजवादी पार्टी से मोहम्मद वसी अंसारी जिला महासचिव हमारे साथ लाइव स्टूडियो से जुड़ चुके हैं। इन लोगों से आज चर्चा करेंगे इन तमाम मुद्दों को लेकर कि आखिरकार समाजवाद के नाम पर जन्मी समाजवादी पार्टी आज क्यों परिवारवाद में उलझ कर रह गई है। सबसे पहले समाजवादी पार्टी के पास आऊंगा, मोहम्मद वसी साहब। वसी साहब, आपसे जानना चाहूंगा, समाजवादी पार्टी एक परिवार में उलझ कर कैसे रह गई है, क्यों उसे समझ नहीं आ रहा है कि प्रदेश की जनता भी उसके सामने है?
देखिए, जहाँ तक मैं एक बात कहना चाहूँगा कि जो आपका प्रश्न है, समाजवादी परिवार पार्टी के परिवार नहीं है, ये समाजवादी परिवार है। पूरे UTTAR PRADESH में जितने भी समाजवादी लोग हैं उनका परिवार है, केवल एक परिवार की समाजवादी पार्टी नहीं है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय mulayam सिंह यादव जी ने जिस संघर्ष के साथ लोहिया जी के पद चिन्हों पर चलते हुए इस पार्टी को स्थापित किया और प्रदेश सरकार में UTTAR PRADESH में पहले मुख्यमंत्री समाजवादी पार्टी के बने माननीय akhilesh यादव जी समाजवादी पार्टी के मुख्यमंत्री रहे और उनका कार्यकाल अगर आप देखें तो बहुत ही संतोषजनक रहा है, विकास का मुद्दा रहा है और पूरे प्रदेश में इतना विकास शायद किसी ने कराया हो जितने समाजवादी सरकार।
वसी साहब, विकास की बात हम कर लेते हैं, विकास की बात जनता को आप समझा सकते हैं कि हाँ विकास क्या है, लेकिन आज जो कलह है पूरे प्रदेश के सामने है, पूरा देश इस कलह को देख रहा है। कभी सुलह हो जाती है, कभी बाप और बेटे साथ आ जाते हैं, चाचा अलग बटे हुए हैं, एक और चाचा अलग बटे हुए हैं। congress के पास आऊंगा, राकेश साहब, आपसे सवाल पूछना चाहूंगा मैं, क्या आपको नहीं लगता कि जो समाजवादी पार्टी है आज एक परिवार के बीच में उलझ कर रह गई है? जो जो सिद्धांत लेकर समाजवादी पार्टी चली थी वो सिद्धांत आज खत्म होते नजर आ रहे हैं?
नहीं, ऐसा तो चतुर्वेदी जी कुछ नहीं है, क्योंकि पार्टी ठीक है वो भी, और akhilesh जी ने बहुत काम किए हैं यूपी के अंदर, इसमें मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है। मैं व्यक्तिगत तौर पर भी कहना चाहता हूँ कि akhilesh जी ने अब आकर तो बहुत कार्य किए हैं।
नहीं, आप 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 akhilesh यादव की यहाँ पर तारीफ कर रहे हैं, लेकिन सवाल मेरा राकेश जी ये है कि एक जो समाजवाद के सिद्धांतों को लेकर जो पार्टी चली थी आज परिवारवाद में क्यों उलझ कर रह गई? आपको नहीं लगता कि वाकई में परिवारवाद में उलझी है?
नहीं, मैं तो ये परिवारवाद की बात मैं तो करना नहीं चाहूँगा, ना मैं कुछ कहना चाहूँगा इस मुद्दे पे।
हाँ, आप इसलिए नहीं कहना चाहेंगे क्योंकि congress पार्टी भी एक परिवारवाद वाली पार्टी रही है।
नहीं नहीं, ये नहीं है, पर congress पार्टी परिवारवादी वाली पार्टी नहीं रही, पूरे भारत की पार्टी है वो भी। और समाजवादी पार्टी वो उनका अपना व्यक्तिगत मामला है, अपना घरेलू मामला है, वे अपना आप देखेंगे क्या करना है, और चल भी रहा है, वे अपना आप अभी जल्दी में ही हो जाएगा जो भी कुछ होना है। तो परिवार वाली पार्टी मैं नहीं कह पाना।
हाँ, आप नहीं कह सकते, आप सहमत नहीं हो सकते, लेकिन देश की जनता जानती है congress अगर आज akhilesh यादव की तारीफ कर रही है, समाजवादी पार्टी की तारीफ कर रही है, तो सिर्फ इसीलिए है कि उन्हें नजर आता है कि आने वाले समय में congress और समाजवादी पार्टी का गठबंधन हो सकता है, ऐसे में लड़ाई क्यों मोल ली जाए। वसी अंसारी साहब, आपके पास आऊंगा। विकास का ढोल समाजवादी पार्टी की तरफ से पीटा जाता है, akhilesh को विकास पुरुष कहा जाता है, लेकिन ये बताइए दागियों के पक्ष में akhilesh नहीं है, ये बात आप लोग कैसे कह सकते हैं?
देखिए, जहां के तक विकास की बात है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने प्रदेश में इतना विकास किया है कि आप पूर्ववर्ती अगर सरकारों को लें तो उनका विकास एक तरफ और माननीय मुख्यमंत्री जी का विकास एक तरफ। जहां तक अंतकलह की बात आप कह रहे हैं, परिवार में कोई अंतकलह नहीं है और परिवार की बात है और ये मामला बहुत ही।
नहीं, परिवार की नहीं, वसी साहब ये बताइए, आप कह रहे हैं परिवार में कोई अंतर्कलह नहीं है और परिवार की बात है, अगर परिवार की बात थी तो उसे परिवार में क्यों नहीं सुलझाया गया? क्यों ये आज देश के सामने कलह आई हुई है? क्यों MEDIA में आकर कभी mulayam सिंह यादव आते हैं तीन सौ पच्चीस लोगों की लिस्ट लेकर, akhilesh यादव अगले ही दिन लाते हैं दो सौ पैंतीस लोगों की लिस्ट लेकर, क्या कुछ है ये?
देखिए, जहां तक परिवार के झगड़े की बात है कि परिवार में कोई झगड़ा नहीं है, दोनों तरफ से कुछ ऐसे तत्व लगे हुए हैं जो दोनों को बरगला रहे हैं, दोनों को कहीं ना कहीं संशय में डाल रहे हैं। रही दागियों की बात, समाजवादी पार्टी में कोई दागी नहीं है, सब समाजवादी हैं, सबने विकास किया है, मुख्यमंत्री के नेतृत्व में विकास किया है, प्रदेश की जनता ने उस विकास को महसूस किया है। और जहां तक देश और प्रदेश की जनता समाजवादी पार्टी की सरकार की ओर देख रही है, वो आज भी आश्वस्त है कि परिवार में जो बात है वो कोई बात नहीं है, जल्दी इसका निपटारा कर दिया जाएगा। और दूसरे
भाई साहब, निपटारा होगा कब ये तो बताइए। चुनाव का ऐलान हो गया है, आप लोगों की पहले लिस्टें आ जाती हैं और उसके बाद जब चुनाव का ऐलान हो जाता है तो झगड़े में चुनाव आयोग के दर पर आप लोग खड़े हुए हैं।
लिस्टों की जहां तक अलग अलग बात है कि ये हम लोग महसूस कर रहे हैं, आप MEDIA लोग महसूस कर रहे हैं कि लिस्टें अलग अलग हैं, लेकिन हम बिल्कुल मजबूत तरीके से ये बात कहना चाहेंगे जो लिस्टें हैं उनमें ज़्यादातर कॉमन कैंडिडेट्स हैं। वो माननीय mulayam सिंह यादव जी के भी कॉमन कैंडिडेट हैं और मुख्यमंत्री जी के भी कॉमन कैंडिडेट हैं। तो ऐसा नहीं है कि लिस्ट पे कुछ ज़्यादा मतभेद हैं, वो बैठ के लिस्ट फाइनल हो जाएगी और एक दो घंटे में इस जो थोड़ा सा विवाद है वो जल्दी ही निपट जाएगा। नेताजी ने ऐसा सूत्रों से जानकारी दी है।
हाँ, चलिए, मैं मानता हूं कि सुलह हो जाएगी और समाजवादी पार्टी फिर से एक हो जाएगी जैसे पहले हुई थी। चुनाव आयोग से कुछ सटीक इन्हें जवाब मिलेगा। पुंडीर साहब, आपसे जानना चाहूंगा, अभी वसी साहब बोल रहे थे कि समाजवादी पार्टी में कोई भी दागी नहीं है, सब समाजवादी हैं, आपको क्या लगता है कोई दागी नहीं है समाजवादी पार्टी में?
नहीं, जो दो चार लोग दागी होंगे या जिनकी नज़र जनता की नज़र है भाई वे दागी हो सकते हैं, तो उन्हें akhilesh यादव की तो लड़ाई भी मेरे ख्याल से यही है कि जो दो चार लोग दागी हैं उनसे किनारा कर लिया जा, या उन्हें टिकट ना दिया जा, या उन्हें चुनाव ना लड़ाया जा। तो ऐसा देखने को मेरे ख्याल से लग रहा है भाई दो चार लोग जो हैं, ज़्यादा बड़ी बात तो मैं ये नहीं कहूँगा भाई पूरी पार्टी दागियों की है, ये तो नहीं है, लेकिन दो चार लोग जो दिखाई दे रहे हैं उनसे वे किनारा काट रहे हैं, वो आप लोगों को भी पता होगा मेरे ख्याल से।
नहीं पंडित साहब, एक सवाल और आपसे पूछूंगा मैं कि आपको क्या लगता है जो अंतरकलह ये चल रही है समाजवादी पार्टी की, इसके लिए कौन जिम्मेदार है? अमर सिंह को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है, अमर सिंह को बताया जा रहा है, शिवपाल यादव को जिम्मेदार बताया जा रहा है।
अब ये एक बात देखी जाए तो इनके घरेलू मामला है, फिर मैं वही बात कहूँगा, लेकिन घर की बात अगर घर में है तो घर वालों को बैठ कर निपटा लेनी चाहिए। लेकिन जो बाहर वाले भी आपने नाम लिया अमर सिंह जी हैं, तो उनका भी रोल कुछ इस तरह का चल रहा है भाई कुछ बात बनती है, बात बनती है, पिताजी मानते हैं, बेटा मानता है, उसके बाद अमर सिंह जी पहुंचते हैं और कुछ कहीं ना कहीं थोड़ा घना फिर कुछ गड़बड़ हो जा, तो यही है, कहीं ना कहीं कुछ बाहर का भी है मामला।
चलिए अमर सिंह की हम मान लेते हैं, वसी अंसारी साहब आपके पास आऊंगा, अमर सिंह की हम मान लेते हैं वो बाहरी आदमी हैं, लेकिन शिवपाल यादव हो गए, ramgopal यादव हो गए, आपके mulayam सिंह हो गए, akhilesh यादव हो गए, ये सब लोग तो अंदर के ही हैं। क्यों बाहर छीछा लेदर करवा रहे हैं समाजवादी पार्टी की? क्यों samajwad के नाम पर परिवारवाद का एक जो कहते हैं कि नाच हो रहा है देश के सामने?
देखिए, मैंने मैं पहले भी अभी बोला है, कुछ कुछ बाहरी लोग दोनों की तरफ हैं जो विवाद को उत्पन्न हो कर रहे हैं और वो ऐसा कोई बड़ा विवाद नहीं है। रही दागी, कुछ दो चार दागियों की बात और टिकट के दागियों को न देने की बात, उसको तो चुनाव आयोग देख लेगा। चुनाव आयोग में बिल्कुल स्पष्ट रूप से है कि कोई दागी, कोई क्रिमिनल पर्चा नहीं भर सकेगा और ना वो चुनाव में चुनाव लड़ सकेगा। तो वो तो चुनाव आयोग देखेगा। अगर चुनाव आयोग को ये लगता है कि समाजवादी पार्टी में कुछ दागी हैं, congress में कुछ दागी हैं, भाजपा में कुछ दागी हैं या अन्य पार्टियों में कुछ दागी लोग हैं और वो चुनाव लड़ना चाहते हैं और उनको चुनाव आयोग रोके। अगर चुनाव आयोग नहीं रोक सकता तो उसको जनता को भी उनको दागियों को रोकना चाहिए, चाहिए उनको हराने का काम करना चाहिए।
भाई साहब नहीं, वसी अंसारी साहब, अब एक जायज सवाल समाजवादी पार्टी से ही पूछना चाहूंगा मैं। आप ये बताइए, akhilesh यादव हों चाहे mulayam सिंह यादव, आज आप लोग कह रहे हैं कि akhilesh यादव दागियों के खिलाफ हैं, इसीलिए उनकी लड़ाई हो रही है। मैं ये पूछना चाहता हूं और देश और UTTAR PRADEsh की जनता सिर्फ ये पूछना चाहती है आप लोगों से कि ये बताइए भैया, पिछले पांच साल से आप लोग कहाँ थे? पिछले पांच साल से आपको दागी क्यों नहीं दिखाई दे रहे थे? जब चुनाव का वक्त आया तब आप लोगों को दागी दिखाई दे रहे हैं।
देखिए, पिछले पांच साल की अगर हम बात करते हैं हम तो पांच साल में कोई ऐसा विवाद या ऐसा कोई प्रश्न ना तो MEDIA की तरफ से आया कि ये लोग दागी हैं, इनको सरकार से हटाया जाए, ना ही उन विधायकों में या जिनके नाम दागियों की सूची में है उन्होंने कोई ऐसा एक्ट किया है जो सरकार के विरोध में हो और जन विकास योजनाओं के वो बाधक बने हों या प्रदेश सरकार में जो विकास हुआ है उसको रोकने का काम किया हो, उनका भी कोई एक ऐसा एक्ट नहीं रहा जो समाजवादी पार्टी की सरकार को बदनाम करने वाला रहा हो।
वसी अंसारी साहब, मैं रहा या नहीं रहा, सामने आया या नहीं आया वो अलग बात है, लेकिन एक मुख्यमंत्री होने के नाते, अगर एक मुख्यमंत्री होने के नाते akhilesh यादव आज ये कर रहे हैं कि वो दागियों के खिलाफ खड़े हैं, कह रहे हैं कि हाँ मैं दागियों को मैं नहीं लेकर आऊँगा, अतीक अहमद को नहीं लेकर आऊँगा, इसे नहीं लेकर आऊँगा, उसे नहीं लेकर आऊँगा, तो मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि भैया पाँच साल पहले आपको कुछ और क्यों नहीं दिखाई दे रहा था? आप अगर विकास की अगर हम बात करें, विकास के आंकड़ों को उठाएं, आप लोग ढोल पीटते हैं कि बहुत कुछ विकास किया UTTAR PRADESH में, लेकिन बुंदेलखंड में अगर हम पहुंचे, गर्मी की बात करूंगा, अभी पिछले साल की बात है, इतनी बुरी हालत थी अन्नदाताओं की, वहां पर पलायन कर रहे थे, रेलवे स्टेशनों पर पड़े हुए थे, नौकरी की तलाश में पहुंच रहे थे दिल्ली, वो क्यों नहीं दिखाई देते akhilesh सरकार को?
देखिए, जहां तक बुंदेलखंड की बात है, हम UTTAR PRADESH के निवासी हैं और दूसरे पश्चिम के हम रहने वाले हैं। विकास तो बहुत किया है मुख्यमंत्री जी ने। दूसरे, कहीं ना कहीं परिवार में भी कोई ना कोई ऐसा छूट जाता है कि जिसके सपने पूरे नहीं होते। ये तो पूरा प्रदेश हमारे माननीय मुख्यमंत्री देख रहे हैं और कोशिश ये रहती है परिवार का मुखिया हो या प्रदेश का मुखिया हो, वो सबको खुश नहीं कर सकता। जहां तक उसकी भी एक लिमिट्स होती हैं। जहां तक जन विकास योजनाएं हैं उसका लाभ सबने उठाया है। यहां तक कि उठाया है कि एक अभी कानपुर में रेल हादसा हुआ था, सबसे पहले हमारी सरकार वहां पहुंची, वहां सरकार की एम्बुलेंस पहुंची और मृतकों को सबसे पहले मुआवजा दिया गया, मृतकों को, घायलों को मुआवजा दिया गया और उनको राहत कार्य जो इतनी एम्बुलेंस हमारे मुख्यमंत्री जी ने भेजी, ये केंद्र का काम था। केंद्र सरकार के नुमाइंदे वहां बाद में पहुंचे, एम्बुलेंस बाद में पहुंची, उनका राहत बाद में पहुंची।
वसी साहब, दिक्कत दिक्कत यही है कि हम लोग इस चीज़ में उलझ जाते हैं कि ये प्रदेश की सरकार का काम था, ये केंद्र की सरकार का काम था, और जनता के हितों को हम लोग भूल जाते हैं अपनी राजनीति में। आ, मुद्दे सवाल तमाम हैं और उन सवालों के जवाब इन जनप्रतिनिधियों से हम जानने की कोशिश करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, ब्रेक के बाद जारी है सीधा सवाल।